गर्मियों में अमूमन अगर बहुत ज़्यादा लू वाला मौसम है तो जो फंगस होता है वो भी सर्वाइव नहीं कर पाता है, लेकिन जैसे ही मानसून स्टार्ट होता है या आप ऐसी जगह पे रह रहे हैं जहाँ स्वेटिंग बहुत हो रही है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हो रही है, तो वो फंगस के लिए और फंगल इन्फेक्शन के लिए फेवरेबल सीज़न है। तो उस समय आपको ख़ास ध्यान रखना आवश्यक होता है। आप अपना क्लीनिंग और हाइजीन का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए, डेली बाथ लीजिए, ज़रूरत पड़ने पे दिन में दो बार भी आपको बाथ लेना चाहिए। और अगर कुछ itching हो रही है या स्किन में ऐसे कुछ रेड रैशेस दिख रहे हैं आपको, तो उस समय एंटी फंगल सोप का, एंटी फंगल पाउडर का प्रयोग करिए। और ये भी ध्यान रखिए आप कि आपके कपड़े प्रॉपर तरीके से वॉश हों और उनको ठीक तरह से धूप में सुखाइए। और कहीं भी ऐसी जगह पे हैं जहाँ पे ह्यूमिडिटी है और आपके कपड़े ठीक से अगर सूखे नहीं हैं और दोबारा आपने उनको पहन लिए हैं तो वो फंगल इन्फेक्शन को और ज़्यादा बढ़ावा देगा। तो एंटी फंगल ट्रीटमेंट की आवश्यकता तब होती है जब इन्फेक्शन के सिम्टम दिखने लगे। इन्फेक्शन के सिम्टम में आपको ये हो सकता है कि आपको त्वचा में, स्पेशली थाइज एरिया में और हाथ वगैरह में भी रेड पैचेस दिखेंगे आपको, और उसमें हल्का भूसी जैसा निकलता दिख सकता है, उसमें बहुत ज़्यादा आपको itching होगी, बेचैनी सी फील होगी। तो ये सब लक्षण हैं फंगल इन्फेक्शन के। और उस समय आप जो भी कपड़े प्रयोग कर रहे हैं, जैसे टॉवल वगैरह है, उसको अपने परिवार के अन्य सदस्यों से मिक्स मत करिए, अपने कपड़े अलग रखिए, उनको ठीक तरह से बॉइलिंग वाटर में प्रॉपर क्लीन करिए, उनको धूप में सुखाइए और अपना ट्रीटमेंट करिए। उसमें एंटी फंगल कैप्सूल्स भी होते हैं, एंटी फंगल पाउडर जैसे मैंने बताया, सोप आते हैं, इन सब की मदद से आपको इन्फेक्शन को कंट्रोल करिए और सावधानी रखिए, क्योंकि डेफिनेटली गर्मी और मानसून का सीज़न ऐसा सीज़न है जिसमें फंगल इन्फेक्शन की संभावना बढ़ जाती है। इन्फेक्शन होने के पीछे मूलभूत कारण ये होते हैं कि आप हाइजीन का ध्यान नहीं रख रहे हैं या जो स्किन का अपना natural बैरियर है उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो हमारी त्वचा पे साधारणतया कुछ ना कुछ बैक्टीरिया हमेशा रहते हैं जिनको हम कमेंसल बैक्टीरिया या फेवरेबल बैक्टीरिया कहते हैं। लेकिन अगर उस स्किन में कोई रैशेज़ हो जा रहे हैं, कोई ब्रीच हो रहा है, तो वो ही इन्फेक्शन आपका हो जाता है। तो ऐसे में मैंने देखा है काफ़ी लोग किसी और की सलाह से बेटनोवेट या इस तरह की क्रीम यूज़ करना शुरू कर देते हैं जो कि स्ट्रॉन्ग स्टेरॉइड्स होते हैं। ये क्रीमें आपकी त्वचा को काफ़ी sensitive कर देती हैं, थिन कर देती हैं, पतला कर देती हैं। तो अगर आप किसी इस वजह से उस क्रीम को प्रयोग कर रहे हैं कि आपका कोई दाने सही हो जाएं या किसी आपको ब्यूटिशियन ने ऐसा बता दिया है कि वो करने से स्किन में ग्लो आ जाता है, तो इस तरह की क्रीम यूज़ करके आप अपनी त्वचा को sensitive कर रहे हैं और इन्फेक्शन के लिए प्रोन कर रहे हैं। तो ऐसी कुछ किसी भी क्रीम को जो मेडिकेटेड क्रीम है बिना चिकित्सक की सलाह के मत प्रयोग करिए। और आ, मैंने कुछ ऐसे केसेस देखे हैं जिसमें लोग सालों साल इस्तेमाल करते हैं और उनका ये आ, मानना होता है कि दो तीन दिन लगा लो तो स्किन में ग्लो आ जाता है। दरअसल वो स्किन को पतला करता है। तो थोड़ा सा हो सकता है कि आपको एक फील गुड फैक्टर आए दो चार दिन के लिए, but in the long run वो त्वचा को आपके बहुत sensitive कर देता है और डैमेज करता है।
और स्किन की थिनिंग होती है, इसमें घाव हो जाते हैं, इन्फेक्शंस की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो इस तरह की क्रीम्स वगैरह को अवॉइड करिए, हाइजीन का ध्यान रखिए और अपना न्यूट्रिशन का ध्यान रखेंगे तो आपकी त्वचा भी इन्फेक्शन से बची रहेगी।